अलो स्टुडेंस जैसे कि आपने देखा होगा मेरा जो पिछला वीडियो था उसमें मैंने बताया था कि अगर कोई आदमी अपना complete image किसी plane mirror में देखना चाहता हो तो उस plane mirror का minimum height है वो आदमी की height का आधा होना चाहिए उसी तरह से मिलता जोलता एक और question पुछा जाता है कि अ अगर कोई आदमी अपना complete face का image किसी plane mirror में देखना चाहता हो तो उस plane mirror का width minimum width कितना होना चाहिए तो उसके लिए हमें जो आदमी का face है उसका तो अजमेंटरी बता होना चाहिए आप देखेंगे मैं नहां पर एक diagram बनाया है जिसमें एक face दिखाया गया है तो face में कि दोनों के बीच का जो separation है वह हम लोग मान लेते हैं कि यहाँ पर ए है उसी तरह से जो दो आखें होती है एक आख से दूसरे आख के बीच का distance भी हमें पता होना चाहिए तब ही हम सही तरीके से यह calculation कर पाएंगे तो यहां पर यहां से यहां तक का जो distance है यह distance मान लेते हैं कि बी है और यहां पर जो मैंने प्ले मिरर बनाया है प्ले मिरर का लेंध का भी लंबा लिया होगा इस में से कुछ प्ले मिरर जो है कुछ पार्ट जो है वह हम लोग हटा देंगे रिमूट कर देंगे हमें मिनिमम राखना है तो यह जो face है इसका image इस plane mirror बनाना है तो जैसा कि पिछले मिरिम हमने सीखा था कि किसी भी object का image बनाना हो तो light object से निकल करके मिरर पर incident होना चाहिए और reflection के बाद आँख तक पहुंचना चाहिए तो अगर इस complete face का image दिखना है तो जो extreme points है यानि जो दो कान है इस face के दो extreme points है उनका image दिखना जूरी है अगर वो दोनों दिक है तो बाकी बीच का जो portion है वो दिख जाएगा तो अब आते हैं कहां पर जैसे यह सबसे left side में जो point है यह कान है इस point का image हमें बनाना है अब इसका image जो है खास बात यह है कि जब आप image बनाते हैं तो हमें पता नहीं होता है कि उसका image हमें किस आंक में दिख रहा है किसी आंक में दिखे हमें दो दिखता है तो दो possibility है अगर मैं इसका image जो है इस आंक में बना हुआ है तो light मुझे कह तो आप देख सकते हैं कि जैसे यहां से ऐसे आएगा तो reflect होकर के ऐसे जाएगा अगर इस आख में बनाना हो तो light ray यहां से ऐसे आएगा और reflect होकर के इस आख में जाएगा तो अगर इस आख में image बनाते हैं तो light यहां पर incident होगा यानि इस portion की हमें जुरूद नहीं पड़ेगी इतना mirror हट जाएगा अगर इस आंख में इमेज बनाएंगे इस कान का तो लाइट रहे यहां इंसिटेंट कराना पड़ेगा यानि यह वाला जो पार्ट है वह भी यूज हो रहा होगा वहां से भी लाइट जो है वह रिफ्लेक्ट होकर कहीने कहीने यहां वारे आंख तक जाएगा ठीक है न यह प वाला जो इहिंआने उसका इमेज जो है राइट वाले आईज में हमारी तरफ से जो राइट वाले आंड है उसमें उसका इमेज बनाना जाएगे मतलकि इस कान का इमेज इस आंख में बनाना चाहिए जिस से हमें uggसें से कम वीड़ दो है मिरर का यूज करना प्लेगा तो म तो मैं ऐसा करता हूं यहां पर जो है यहां से लाइट की इंसिजेंट कराता हूं कि देखते हैं जैसे यह की यहां पर लाइट इंसिजेंट होगा है और फिर यहां से हम लोग इसको रिफ्लेक्ट भी कराएंगे इसको यहां से reflate करा करके इस आंक में incident करा करें तो वैसे आपको देखने में लग रहा होगा कि angle of incidence और angle of reflection यहां पर equal होगा तो जब इस ear का image इस eye में बने गा तो इस ear का image इस में बनना चलिए तो उसको भी हम लोग यहां पर बना करके कि इसके लिए लाइट रेकर यहां पर इंसिडेंट कराना पड़ेगा हमें तो जैसे यह यह रो गया कि यहां से यहां आया और फिर यहां से लाइट को लोग रिफलेट करा देंगे यहां से रिफलेट कराएंगे ऐसे तो मतलब कि यहां भी एंगिल ऑफ इंसिडेंस और एंगिल ऑफ रिफलेक्शन इकोल होना चाहिए तो कहने का मतलब यह है, जो left वाला ear है, offers light reflect हुआ, यह हुआ होगा और यहां से reflect होने के बार यह light ray इस आँख में चले गा arrow उसी तरह से यह जो k obliged ray इस mirror पर yeah हुआ से reflect होगा और यह reflection के बार इस आँख में चले गा तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि यहां से लेफ्ट में यह मिर रिमुर्व कर सकते हैं है ऐसकी ज़रुत नहीं उसी तरह से यहां से जो मिर मिरुर्व इसको को कर सकते हैं हमें केवल इस मीरर की ज़रुत पड़ेगी तो यह जो है तरह से मीनिमम वेट होगे अब इसकी वैलू कैसे निकाले हैं यहां पर देख सकते हैं पहला चीज इसमें हमें यह मानना पड़ेगा कि जो फेस है वो हर तरफ से सिमेट्री है यानि कान और राह के बीच का स्पेसिंग है जो इधर है उतना ही इधरी होना चाहिए टिकया के ज़ो आदमी है पुर नर्मल है कि अनमान ज्रीसे कहते हैं इस हरो Pret Jugend तो वैशा नहीं है यहां पर पर सिमेट्रिक हे टिक कि तो समय कुझ और ही जितना डिस्टेंस यहां के बिच का Алеध और लेफ्ट आंक ए बीच का डिस्टेंस उतना ही राइट कान और राइट आँके बीच का डिस्टेंस होगा तो अगर तोटल डिस्टेंस जोड़े दोनों कान के बीच का तो इधर से होना चाहिए यह एक्स प्लस बी प्लस एक्स यानि यह हो जाएगा टू एक्स प्लस डी और उपर आप देखेंगे तो मैंने बताया था कि दोनों कान के बीच का जो डिस्टेंस यह है उपर दिया गया था और यहां पर हमने जो एक्स एजूम किया है उसके हिसाब से यह हो गया 2x plus b तो यहां से हम लोग x का value निकालेंगे तो आएगा a minus b divided by 2 है ना तो x का value मतलग कि यह जैसे right वाला आँख और right वाला कान के बीच का जो distance है वो x है और उसकी value आई है a minus b by 2 ठीक है चुकि हमने symmetric माना है तो दोनों side में distance x x लिया था अब खास बात यह है कि यहां पर जो है हर तरब से symmetry है तो अगर यह angle of incidence आई था तो angle of reflection आई और इधर से भी चुकि सारे distance x जैसे हैं तो यह angle of incidence भी आई ही होगा और यह भी आई होगा तो सारे angle equal होने का मतलब क्या हुगा कि यह light और यह light दोनों parallel हो गए यह और यह भी दोनों parallel हो गए अच्छा यह और यह parallel होने का मतलब यह हुगा कि जो distance यह x आएगा उतना ही distance यहां भी आएगा ठीक है ना कहीं पर ही यह दो parallel light rays हैं तो इनके बीच का separation horizontal separation कहीं में निकालेंगे तो equal आएगा तो अगर उपर x था तो नीचे भी x ही आएगा यहां से देख सकता हैं यहां भी x था आमने x लिया था यह तो यहां भी x आएगा इस x की जो value आएगी वो आएगा a minus b by 2 ठीक है तो यह कहा जा सकता है कि अगर face का complete image देखना हो तो minimum weight जो plane mirror का होना चाहिए वो होना चाहिए a minus b by 2 जहां पर a क्या है वो दोनों कान के बीच का distance यानि face का पूरा weight हो गया और b क्या है दोनों आँख के बीच का distance है ना तो इसको मैं यहां पर लिख देता हूं ताकि ध्यान हैगा तो कर सकते हैं कि minimum width of plane mirror to see the complete image to see the complete image of face is a minus b by 2 where a is separation between ears and b is separation between eyes and this symmetric case मांते हुए हम लोग जो है यह value जो है वो is लो कि आग कि छोम आग